हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Trapti. Trapti Kitchen Corner में आपका स्वागत है। आज मैं एक मिठाई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। मिठाई तो हर कोई खाना पसंद करता है, लेकिन अगर वही मिठाई घर पर बनी हो और बिल्कुल बाजार जैसी तो उसकी बात ही अलग है। आज मैं आपको गुलाब जामुन की रेसिपी बताने जा रही हूँ, बहुत ही आसान तरीके से, वो भी बिना मावा और खोया के। तो चलिए आइए देखते हैं गुलाब जामुन बनाने का तरीका। सबसे पहले पैन या कढ़ाई लेंगे। मैंने नॉन स्टिक पैन यूज किया है। गैस को ऑन नहीं करेंगे। वन थर्ड कप घी, one cup fresh full cream milk, two cup milk powder add करेंगे। मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है, आप भी मिल्क पाउडर ही यूज़ करिएगा, डेयरी वाइटनर नहीं। मैंने पतंजलि का मिल्क पाउडर यूज़ किया है, आप किसी भी कंपनी का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे, लम्स नहीं रहने चाहिए। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब गैस ऑन करेंगे और लो फ्लेम में लगातार चलाएंगे। इस प्रोसेस से हम मावा बनाएंगे। लगातार चलाते रहें लो फ्लेम में, वरना मिक्सचर पैन में चिपक सकता है या जल सकता है। बीच में साइड से स्क्रेप करते जाएंगे। अगर हम नॉन स्टिक बर्तन यूज़ कर रहे हैं तो मिक्सचर हमारा पैन में जल्दी चिपकेगा नहीं। देखिए मावा बनना स्टार्ट हो चुका है। चार से पाँच मिनट में मावा बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए मावा बनने भी लगा है। जब सारा मिक्सचर एक साथ समेटने लगे, एक साथ आने लगे, इसका मतलब है कि हमारा मावा बन, बन के तैयार होने वाला है। अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे। ये देखिए मावा बन के तैयार है। मिक्सचर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है और एक साथ समेटने लगा है। देखिए कितना परफेक्ट मावा बन के रेडी हुआ है। ये देखिए सब सारा एक साथ समेट रहा है। मावा बन के रेडी है। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ठंडा होने देंगे। जब तक मावा ठंडा हो रहा है तब तक चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन लेंगे, टू कप शुगर, चीनी, वन कप वाटर। इसे अच्छे से मिलाएंगे और शुगर के डिसॉल्व होने तक इसे हम पकाएंगे। शुगर अच्छे से डिसॉल्व हो गई है, बट जो ये चाशनी है ये ऊपर से गंदी हो गई है। इसमें ग-, इसे हटाने के लिए वन फोर्थ कप दूध ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बॉईल आने देंगे। ऊपर जितनी भी, अ, सिरप की गंदगी थी वो इकट्ठा हो गई है। इसे किसी भी स्ट्रेनर से या छेद वाली चम्मच से निकाल लेंगे। ये जितना भी ऊपर झाग इकट्ठा हुआ था इसे हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए चाशनी पहले से कितनी साफ हो गई है। केसर डालेंगे, saffron strand, half teaspoon rose essence. वैसे तो ये ऑप्शनल है, बट अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो इससे बहुत अच्छी स्मेल आती है और टेस्ट आता है। वन फोर्थ टी स्पून इलायची पाउडर। अब हम चाशनी को चेक करेंगे। इसमें हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। जब चाशनी को हम हाथ में लेंगे तो बस ये थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए। देखिए केसर की वजह से कितना अच्छा कलर आ गया है। चाशनी बनके तैयार हो चुकी है। अब फ्लेम ऑफ कर देंगे।
मावा अच्छे से ठंडा हो गया है। इसमें हाफ कप मैदा मिलाएंगे, half teaspoon baking powder. Baking powder use करिएगा, बेकिंग सोडा नहीं। रोज़ एसेंस ऑप्शनल है, बट अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो टेस्ट और फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गुलाब जामुन का जो डो बनेगा वो थोड़ा सा चिपचिपा सा होगा। ये बहुत ही स्मूथ है। इसमें थोड़ा पानी मिलाएंगे। मैंने पहले वन टेबल स्पून पानी मिलाया है और इसे अच्छे से मैश किया है। वन टेबल स्पून पानी और मिलाएंगे। ये देखिए डो कितना चिपचिपा सा हो गया है। इसे पहले इसी कंसिस्टेंसी में रखना है। अब डो को एक प्लेट में या परात में ट्रांसफर करेंगे और पाम की हेल्प से इसे मलेंगे। ये देखिए इस तरीके से। इस प्रोसेस में कम से कम पाँच से छह मिनट लगेंगे। पाँच से छह मिनट हो चुके हैं। ये देखिए मावा धीरे धीरे समेटने लगा है। अगर मावा ना समेट रहा हो तो आप थोड़ा सा हाथों में घी भी लगा सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया डो बन के तैयार हुआ है, कितना सॉफ्ट है। ये देखिए कितना सॉफ्ट लग रहा है। ठीक इसी टेक्सचर का डो बनाएंगे। अब हाथों में थोड़ा सा घी लगाएंगे, छोटे छोटे सी बॉल्स बनाएंगे। इस तरीके से बॉल बनेगी। मैंने छोटे छोटे गुलाब जामुन बनाए हैं, आप इनका साइज कम और ज्यादा भी कर सकते हैं। अभी जब इन्हें फ्राई करेंगे तो ये साइज में और बड़ी हो जाएंगी। इसी तरीके से डो से सारी बॉल्स बना लेंगे। पर एक बात का ध्यान रखिएगा, बॉल्स बनाएंगे उसे अच्छे से दबा के अच्छे से प्रेस करते हुए रोल करेंगे। उसके बाद में धीरे से हाथ को लूज कर देंगे, तो इससे बॉल एकदम स्मूथ बनेगी, एक भी क्रैक नहीं रहेंगे। बॉल्स में क्रैक नहीं रहने चाहिए। ये देखिए मैं फिर से दिखाती हूँ। बॉल को अच्छे से रोल करेंगे। ये देखिए इसमें जो ये क्रैक्स पड़े हैं, ऐसे क्रैक्स नहीं पड़ने चाहिए। हाथों को अच्छे से प्रेस करके रोल करेंगे और धीरे धीरे हाथों को लूज कर देंगे। देखिए कितने स्मूथ बॉल बनी है। इसी तरीके से सारी बॉल्स बना ली हैं। मैंने छोटी छोटी बॉल्स बनाई हैं। आप अभी जब ये बॉल्स फ्राई होंगी तो साइज में ये बड़ी हो जाएंगी। बॉल्स को फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में घी लिया है, आप रिफाइंड भी ले सकते हैं। घी को लो फ्लेम में गरम करेंगे, ज़्यादा गरम नहीं करना है, हाई फ्लेम में भी गरम नहीं करना है। बॉल्स डालेंगे। एक बार में सारी बॉल्स ना फ्राई करें, बैचेस में फ्राई करें। हल्के से चलाएंगे। ये सारा प्रोसेस लो फ्लेम में होगा। बॉल्स अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब, अब इसे एक टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे। अब इन्हें तुरंत शुगर सिरप में डाल देंगे जो हमने बना के रखा था। बट एक बात का ध्यान रखिएगा कि शुगर सिरप हल्का सा गर्म होना चाहिए। इसे ढक देंगे।
जैसे जैसे आप बॉल्स को फ्राई करते जाएं, उन्हें sugar सिरप में डालते जाएं। बॉल्स को फ्राई करके रखना नहीं है, हमें sugar सिरप में तुरंत डालना है। अगर हम ठंडे चाशनी में गुलाब जामुन डालेंगे तो गुलाब जामुन अच्छे से चाशनी को सोख नहीं कर पाएंगे। अब बाकी के बचे हुए भी बॉल्स को भी सेम प्रोसेस में करेंगे। ये देखिए, सारी बॉल्स को मैंने sugar सिरप में डाल दिया है। गुलाब जामुन अच्छे से सोख हो रहे हैं। तीन से चार घंटे के लिए गुलाब जामुन को अच्छे से सोख होने देंगे sugar सिरप में। गुलाब जामुन को एक बाउल में ट्रांसफर कर लिया है। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता चॉप करके गार्निश किया है। ये पूरा ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो गार्निश करें, वरना ऐसे ही इंजॉय करें। ये देखिए, गुलाब जामुन बनके तैयार है। आप भी बनाइए इस त्यौहार में और एंजॉय करिए। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए then please press bell button and subscribe my channel for more recipes and notification. Thank you.